तो कैसे हो आप सब लोग, उम्मीद है आप लोग मस्त होंगे। तो आज हम बात करेंगे आपके कुछ कांड के बारे में जो कि खतरनाक होता है मोबाइल फोन्स के लिए। ऐसा मैं नहीं कहता हूं, ऐसा कहता है बड़े बड़े यूट्यूबर्स, बहुत सारा millions of subscribers, millions of views, but वो लोग ये गलत इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करता है। तो आज हम बात करेंगे इसके ऊपर, यानी कि जो आप लोग रूट देखते हो या फिर जो आप लोग custom rom देखते हो, क्या ये लीगल होता है, यानी कि क्या ये सब करना लीगल होता है या फिर यूज़ करना लीगल होता है, इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। तो इस interesting video को जरूर लास्ट तक देखना। एंड यस, ये सेकेंड पार्ट है, यानी कि इसके ऊपर मैंने एक वीडियो क्रिएट की है, सेपरेट वीडियो क्रिएट किया था, क्या root करना सही है या फिर custom rom यूज करना सही है या फिर नहीं। लेकिन ये सेकंड पार्ट है, यहाँ पे मैं सारा कुछ डिस्कस करूंगा क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि बड़े बड़े यूट्यूबर्स, सो कॉल्ड यूट्यूबर्स आपको गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। तो let's play the music. तो हम शुरू करते हैं custom rom से। बड़े बड़े यूट्यूबर्स जो लोग अनबॉक्स करता है या फिर जो लोग रिव्यू करता है स्मार्टफोन की, वो लोग हमेशा कहता है कि फ़ोन में custom rom या फिर फ़ोन को root मत करो। अब ये जो मामला है, यानी कि ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये कितना ज़्यादा गलत इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करता है, चलिए मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। देखो, ये custom rom की टॉपिक एंड root की टॉपिक दोनों ही अलग अलग है, यानी कि कोई भी लेना देना नहीं है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं custom rom के बारे में। यहाँ पे custom rom क्या होता है, देखिए, जो आप लोग आपकी फ़ोन में एक ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हो उसको हम कहते हैं एंड्रॉयड। अब एंड्रॉयड कैसे बनाया जाता है या फिर एंड्रॉयड के अंदर क्या-क्या कोडिंग किया गया है उसको आप लोग देख सकते हो, यानी कि ऑनलाइन में जाकर आप लोग देख सकते हो कि आखिर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम को कैसे बनाया गया है। उसकी जो सोर्स कोड है ना, आप लोग गिटहब में जाकर देख सकते हो, तो उसको आप लोग उठा सकते हो एंड मॉडिफाई कर सकते हो। मान लीजिए कि एक एंड्रॉयड वर्जन आज रिलीज हुआ है, मान लीजिए एंड्रॉयड 12, ठीक है। तो एंड्रॉयड 12 को कैसे बनाया गया है वो गूगल खुद रिलीज करता है, यानी कि आप लोग देख सकते हो। तो उसको उठा के ब्रांड्स क्या करता है, उसमें बहुत सारा चेंजेस करता है, यानी कि बहुत सारा चीज़ें मॉडिफाई करता है, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स डाल देता है। जो stock rom की, यानी कि एंड्रॉयड जो stock rom होता है, यानी कि स्टॉक ओएस, उसको चेंज करता है करके आप लोगों को एक कस्टम स्किन या फिर कस्टम यूआई प्रोवाइड करता है, जो आप लोग आपके स्मार्टफोन में यूज़ करते हो या फिर देखते हो। तो ठीक इसी तरह मान लीजिए कि आप लोगों ने उसको उठा के उसको मॉडिफाई की है अपनी पसंद की तरह, यानी कि आप जो भी फीचर्स चाहते हो वो आप लोगों ने डाल दी है उसके अंदर, जिसमें आप लोगों ने खुद के फीचर्स डाल दी है और अभी आप लोग उसको यूज कर रहे हो, यानी कि फोन में इंस्टॉल करके, यानी कि custom rom को। तो अभी आप लोग खुद सोच कर देखो कि जो एक ब्रांड प्रोवाइड करता है, जो एक रोम ब्रांड प्रोवाइड करता है या फिर जो आप लोगों ने क्रिएट की है, इन दोनों ही रोम में कौन सा बेटर होगा। शायद आप लोग को अभी आंसर मिल गया है, यानी कि जो आप लोग अभी यूज कर रहे हो, यानी कि मैं बात कर रहा हूं custom rom की, क्योंकि यहाँ पे देखिए एंड्रॉयड स्टॉक ओएस में कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं होता है, यानी कि कोई भी एक्स्ट्रा फालतू की इधर उधर की एप्लीकेशंस या फिर फालतू की फीचर्स नहीं होता है। मतलब बहुत ही लो मेमोरी कंज्यूम करता है ये जो स्टॉक ओएस है, या फिर लो सीपीयू कंज्यूम करता है ये स्टॉक ऑपरेटिंग सिस्टम। तो उसको आप लोगों ने उठा के खुद की तरह, यानी कि अपनी पसंद की तरह आप लोगों ने कस्टमाइज करके आप लोग यूज कर रहे हो। तो अभी आप लोग खुद सोचकर देखो कि stock rom बेहतर है, यानी कि जो ब्रांड प्रोवाइड करता है, या फिर custom rom बेहतर है, ये अभी आप लोग खुद सोच कर देखो। तो आगे बढ़ते हैं रूटिंग की ओर। देखिए तो यहाँ पे जो पहला पॉइंट मैंने कवर की है ना कि custom rom क्या यूज करना सही होता है या फिर गलत होता है। तो आज से जितने भी यूट्यूबर्स आप लोगों को बोलेगा कि custom rom यूज करना फोन के लिए खतरनाक है, उस घटिया लाइन को आप लोग को एक्सेप्ट नहीं करना है। शायद आप लोग को क्लियर हो गया है। देखिए मुझे नेगेटिविटी नहीं फैलना है, लेकिन ये सच है, ये एक ट्रूथ है। आगे बढ़ते हैं रूटिंग की ओर। जहां तक बात है रूट की, तो यस, रूट थोड़ा सा खतरनाक है हमारे डिवाइसेस के लिए, लेकिन ऐसा क्यों, ये हम जानेंगे वीडियो के लास्ट में। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट या फिर कुछ इंटरेस्टिंग नॉलेज आप लोग को मिलने वाला है लास्ट तक, तो वीडियो को देखते रहो। रूट आखिर होता क्या है, यानी कि रूट करने से फोन में क्या चेंज होता है। देखिए रूट हम कैसे करते हैं, मैजिक से करते हैं या फिर सुपर एसयू से करते हैं। पहले के टाइम में अलग मेथड हुआ करता था, बट अब अलग हो चुका है क्योंकि ज़माना थोड़ा सा मॉडर्न है, वैसे हम भी मॉडर्न है। एनीवे आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे रूट क्या होता है, देखिए मैजिक से आप लोगों ने आपके फ़ोन को रूट की है, तो अब क्या होगा, रूट करना मतलब आपकी फ़ोन में जो सिस्टम स्टोरेज है उसको एक्सेस देना, यानी कि सिस्टम स्टोरेज को एक्सेस देना किसी भी एप्लीकेशन के लिए, या फिर आप लोग खुद उसको एक्सेस कर सकते हो। एक यूज़र नॉर्मली एक यूज़र सिस्टम स्टोरेज को एक्सेस नहीं कर सकता है किसी भी स्मार्टफोन के, लेकिन रूट करने के बाद आप लोग उसको एक्सेस कर सकते हो। तो जब आप लोगों ने रूट कर लिया है आपके फ़ोन को, तो एक एप्लीकेशन है अनट्रस्टेड, एक अनट्रस्टेड एप्लीकेशन है जिसके बारे में आप लोगों को कुछ भी नहीं पता, और उस एप्लीकेशन को आप लोगों ने इंस्टॉल की है और जिसको चलाने के लिए रूट की परमिशन चाहिए, तो आप लोगों ने रूट की परमिशन दे दी है और उस एप्लीकेशन ने आपके सिस्टम स्टोरेज के साथ छेड़छाड़ की है, ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ छेड़छाड़ की है और वायरस घुसा दी है। तो अब गलती किसकी है, क्या रूट की गलती है या फिर आपकी? यस, तो आप लोगों का आंसर मिल गया है शायद अभी, यानी कि रूट करने से फोन में कुछ भी खराबी नहीं होता है, बस आप लोग को समझना है, यानी कि समझदारी से आप लोग को यूज करना है रूट को। तो अगर आप लोग को सही नॉलेज मिल जाता है कि आखिर रूट करने के बाद हमें क्या-क्या करना चाहिए या फिर क्या-क्या नहीं करना चाहिए, तो उसके बाद आप लोग बिंदास फोन को रूट कर सकते हो और यूज कर सकते हो मेरी तरह। उसके बाद फोन में कोई भी खराबी नहीं आएगा। ये कोई गलत चीज़ें नहीं है, यानी कि जो भी आप लोग कर रहे हो, फोन में custom rom डाल रहे हो या फिर फोन को रूट कर रहे हो, ये कोई गलत चीज़ें नहीं है, बस आप लोग को सही नॉलेज होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये है सही इंफॉर्मेशन, यानी कि ये है इंटरेस्टिंग नॉलेज जो आप लोगों को मिल चुका है। जहां तक बात है custom rom की, डेंजरस, यानी कि custom rom डेंजरस होता है। तो देखिए यहाँ पे custom rom में क्या क्या चेंजेस किया गया है या फिर custom rom के अंदर क्या क्या डाल दिया गया है उसको आप लोग देख सकते हो ऑनलाइन में जाकर, यानी कि जो भी आप लोग custom rom यूज कर रहे हो। तो मैं आप लोग को सजेस्ट करूंगा कि custom rom यूज करो, ना कि किसी भी बड़े यूट्यूबर्स की बातें सुनकर stock rom यूज करो, ठीक है। तो शायद आप लोग को आंसर मिल गया है। I hope ये भी आप लोग को अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करना, और हाँ हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। एंड यस, सब्सक्राइब करना है, अदरवाइज मतलब क्या मुझे मतलब याद नहीं आ रहा है, मतलब कुछ नहीं, हाँ कुछ नहीं होगा, लेकिन सब्सक्राइब कर देना है यार।
नौटंकी करना चाहते हो क्या? नौटंकी करना चाहते हो?
हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।